अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद यही है कि आप सब अच्छे से होंगे। आज जो बेटा हमारा उन्वान है वो है दामन नुमा। आज हम दामन नुमा के बारे में पढ़ेंगे। देखिए बेटा, यहाँ पे दामन नुमा मैंने लाए हैं। इंग्लिश में आप इसको अप करो कहते हो और उर्दू में दामन नुमा। ये बिल्कुल जैसे कि कैपिटल यू होता है, बिल्कुल दामन नुमा वैसे ही होता है। आपको बेटा रहा याद होगा कि दामन नुमा की शक्ल कैसी है। आप देखिए यहाँ पे दो बाउल हैं, एक में मिठाई है, दूसरे में नहीं मिठाई है। बिल्कुल दामन नुमा की शक्ल है इनको। और बेटा आप याद रखोगे ये जो दामन नुमा है वो हम हरूफ तहजी में सीन, शीन, स्वाद, ज़ाद और कौफ नून में इस्तेमाल करते हैं बेटा।
डियर स्टूडेंट्स, ये जो अप करो हैं दामन नुमा जो है ये हम यहाँ पे लिखेंगे। आप देखिए मैंने यहाँ पे भी दामन नुमा लाइन की इन दोनों लाइनों के बीच में बनाया है, यहाँ पे भी लिखा है और यहाँ पे भी लिखा है दामन नुमा। आप देखिए यहाँ पे मैंने पहली लाइन में डॉट्स दिए हैं। आप क्या करोगे, शाबाश, आप इसको पहले ट्रेस करोगे, है ना, ठीक। तो फिर क्या बनाओगे, दामन नुमा। जैसे मैंने भी बनाया है, यहाँ पे पेंसिल लिया है, इसके ऊपर चलाया है, क्या बना, दामन नुमा। यहाँ पे भी लोगे और इसको ट्रेस करोगे यहाँ तक, शाबाश, क्या बना, दामन नुमा। यहाँ पे भी आप पेंसिल लोगे, फिर चलाओगे धीरे धीरे यहाँ तक, क्या बना, दामन नुमा। आप बेटा यहाँ पे एक नुक्ता मैं डालूंगी, हाँ आप यहाँ पे पेंसिल लोगे, बन गया दामन नुमा। इन दो लाइनों के बीच में, यानी आप करो, शाबाश, ये होना चाहिए, आप करो, वेरी गुड। क्या बना, दामन नुमा। और यहाँ पे भी आप ऐसे ही इन दो लाइनों के बीच में बनाओगे दामन नुमा। ये है बेटा दामन नुमा, आप करो, है ना, ठीक। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। अल्लाह हाफ़िज़।